दोस्तों, बिहार राज्य आज किसी से कम नहीं है और अगर बात करें रेल यातायात की तो दिल्ली से बिहार जाने वाली जितनी भी ट्रेनें हैं, खास करके त्योहारों के टाइम किसी भी ट्रेन में टिकट मिल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और अगर बात करें सेमी हाई स्पीड ट्रेन की तो अब वो वक्त आ चुका है जब बिहार को वंदे भारत ट्रेन का तोहफा मिलने वाला है। तो दोस्तों, आज से करीब एक हफ्ते पहले मैंने आपको वाराणसी हावड़ा वंदे भारत को लेकर एक बड़ी अपडेट दी थी, जिस वीडियो पर आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार दिखाया था और मैंने आपसे प्रॉमिस भी किया था कि जैसे ही इस वंदे भारत को लेकर कोई और अपडेट निकल के सामने आएगी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों, आज वो दिन आ चुका है जब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस वंदे भारत को कब लॉन्च किया जाएगा, इसकी फाइनल डेट क्या होगी, क्या रूट होगा, क्या टाइम टेबल होगा और इस वंदे भारत को चलाने के लिए क्या कुछ तैयारी की जा रही है, आज की वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आप लोगों को ऐसी ही अपडेट्स मैं रेगुलर देता रहूँगा। और कर लीजिए इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में कर दीजिए शेयर, ताकि वो लोग भी इस अपडेट को जान पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो दोस्तों, बात करें अगर 25 अगस्त 2022 की, तो देश में सबसे तेज़ गति से चलने वाली वंदे भारत ट्रेन को गया से पटना और दिल्ली के बीच चलाने की तैयारी की जा रही थी। और दोस्तों, यह ट्रेन 8 से 9 घंटे में दिल्ली से गया व पटना पहुंच जाएगी और पटना से हावड़ा के लिए भी वंदे भारत चलाने की तैयारी की जा रही थी। बात करें अगर उसके लिए क्या काम किया गया है तो मैं आपको बता दूं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय से आसनसोल के बीच में 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने के लिए जो इस रूट के ट्रैक्स हैं उनको अपग्रेड किया जा रहा है, उनकी मेंटेनेंस पर ध्यान दिया जा रहा है, जिसकी वजह से जो ये वंदे भारत ट्रेन है वो भारत की पहली 160 kmph पर चलने वाली ट्रेन हो जाएगी। और दोस्तों, इसकी फाइनल डेट भी आ चुकी है, कुछ देर में आपको वो भी बताएंगे। दोस्तों, ये बात निकल के सामने आई थी बजट 2022 में, जबकि ये बताया गया था कि यहाँ पे दो वंदे भारत चलाने की तैयारी की जा रही है, एक तो दिल्ली से पटना के बीच में और दूसरी वंदे भारत को पटना से हावड़ा के बीच में चलाया जाएगा और यहाँ पर गया के रूट से भी चलाया जा सकता है। और बता दें कि 3 साल में 400 वंदे भारत लॉन्च करने की तैयारी की जा रही है। और अगर बात करें मीडिया रिपोर्ट्स की तो जागरण की वेबसाइट पर यह पता चला है कि वाराणसी से हावड़ा के बीच में जो वंदे भारत चलाई जाएगी वो sleeper vande bharat होगी। और ये भी जो भी रिपोर्ट मैं आपको बता रहा हूँ ये सारी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बता रहा हूँ, अभी इस पर कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। तो दोस्तों, आइए बात कर लेते हैं इस वंदे भारत की लॉन्चिंग की डेट पर। तो दोस्तों, यहाँ पे इंडिया को जो 7वीं वंदे भारत मिलेगी वो बिहार में चलाई जाएगी। 7th Vande Bharat को लेकर यहाँ पे बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। वंदे भारत को न्यू ईयर यानी 2023 जनवरी के स्टार्टिंग में चला दिया जाएगा। और इस वंदे भारत को लेकर ईस्ट सेंट्रल रेलवे काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो चुका है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे से काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रही है इस वंदे भारत को चलाने के ऊपर। बहुत जल्द ही ये तोहफा लोगों को मिल जाएगा जब वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता यानी हावड़ा से बिहार की राजधानी पटना होते हुए वाराणसी तक वंदे भारत चलाई जाएगी।
दोस्तों, अगर बात करें मौजूदा समय की तो पांच वंदे भारत ट्रेन भारत में चलाई जाती हैं और उसमें से जो पहली वंदे भारत ट्रेन है वो दिल्ली से वाराणसी के बीच में चलाई गई थी, दूसरी वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से कटरा के बीच में चलाई गई थी, तीसरी वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से अम्ब अंदौरा के बीच में चलाई गई थी, चौथी वंदे भारत ट्रेन मुंबई से गांधीनगर कैपिटल के बीच में चलाई गई थी और पाँचवीं वंदे भारत ट्रेन को मैसूर बेंगलोर चेन्नई सेक्शन पर चलाया गया था। अब बात करते हैं सिक्स्थ वंदे भारत ट्रेन को बिहार में क्यों नहीं लाया जा रहा है, यहाँ पे सेवन्थ वंदे भारत बिहार में क्यों लॉन्च की जा रही है। तो दोस्तों, जो रेलवे मिनिस्टर हैं यानी अश्विनी वैष्णव जी, उन्होंने पहले ही ये घोषणा कर दी है कि सिक्स्थ वंदे भारत ट्रेन को सिकंदराबाद विजयवाड़ा सेक्शन पर चलाया जाएगा। दोस्तों, इस खबर को काफ़ी ज़्यादा सच माना जा रहा है क्योंकि आईसीएफ चेन्नई में वंदे भारत ट्रेन का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से किया जा रहा है और अगली वंदे भारत ट्रेन सिकंदराबाद विजयवाड़ा सेक्शन पर चलाई जाएगी, तो वहीं उसके बाद seventh Vande Bharat train Howrah Patna Varanasi route पर चलेगी। वाराणसी से हावड़ा का जो टोटल डिस्टेंस पड़ेगा सात सौ सड़सठ किलोमीटर का पड़ेगा, जिसको ये ट्रेन लगभग नौ से दस घंटे में कवर कर लेगी। दोस्तों, वाराणसी से निकलने के बाद ये ट्रेन पंडित दीनदयाल उपाध्याय दिलदार नगर, बक्सर, आरा जंक्शन होते हुए दानापुर के रास्ते जाकर पटना जंक्शन पहुंचेगी। पटना जंक्शन से निकलने के बाद बख्तियारपुर, जसीडीह, झाझा होते हुए मधुपुर, आसनसोल के रास्ते जाकर हावड़ा पहुंचेगी और इन्हीं स्टेशनों में से कुछ मेजर हॉल्ट्स इस वंदे भारत ट्रेन के होंगे। दोस्तों, अगले साल के पंद्रह अगस्त तक पचहत्तर वंदे भारत ट्रेनें चलाई जानी है, जिसके लिए रेलवे बहुत ज़ोरों शोरों से तैयारी कर रहा है। अगर आप लोगों ने पिछले दिनों की कुछ खबर पढ़ी होगी तो आप लोगों को पता होगा कि जैसे कि जहाँ पे भी वंदे भारत ट्रेनें चल रही हैं या चलाई जानी हैं, उस रूट पे साइड से दीवारें बनाई जाएंगी, करीब पाँच छः फीट की दीवार, जिसकी वजह से जो वंदे भारत ट्रेनों की स्पीड है वो वन सिक्सटी के एम पी एच की हो सकेगी और ट्रेन कम से कम समय में ज़्यादा तक डिस्टेंस कवर कर सकेगी। तो दोस्तों, जो दिल्ली कानपुर हावड़ा रूट है उसके जो ट्रैक्स हैं उनके साइड में साइड वॉल बनाई जाएगी, जिसकी वजह से जो कैटल रन होते हैं वो नहीं होंगे और ट्रेनों की स्पीड बढ़ पाएगी। तो ये तो थी वंदे भारत ट्रेन की जानकारी। बाकी आप लोगों का एक कमेंट आया था जिनका नाम है अशोक जय कुमार, उन्होंने कहा है कि पटना वंदे भारत को सोलह नवंबर को शुरू किया जाना था। तो दोस्तों प्लीज़ ऐसी फेक न्यूज़ पे विश्वास ना करें। मुझे भी पता है आप लोगों ने किसकी न्यूज़ देखी है। यूट्यूब पे एक चैनल है जिनका नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन इनडायरेक्टली मैं उनसे यही बोलूँगा, लोगों को गुमराह ना करें, फेक न्यूज़ ना बनाएं। आप लोग एक राइट जानकारी दिया करिए। यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो उस पर सही जानकारी दीजिए ना हमारी तरह। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करिए ऐसे ही अपडेट्स देखने के लिए। और बाकी आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और जल्द बहुत सारी वंदे भारत की अपडेट्स के साथ। जब तक के लिए जय हिंद and God bless you all.